सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आज हम इस वीडियो के अंतर्गत राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड कक्षा दस का जो भारतीय संस्कृति और विरासत वाला विषय है उसका चैप्टर नंबर पाँच पढ़ेंगे। तो इसी चैनल पर मैंने जो है इसी विषय के चार चैप्टर पढ़ा दिए हैं। तो आप जो इनकी इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है भारतीय संस्कृति और विरासत राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड कक्षा दस, तो वहाँ पर जाकर उस प्लेलिस्ट में जाकर आप उन चार चैप्टर को पढ़ सकते हो। तो आज हम पढ़ते हैं पार्ट नंबर पाँच, भाषा और साहित्य। तो देखो, इस पार्ट के अंदर बता रखा है कि भारत के अंदर कौन कौन सी भाषाएं बोली जाती है और उन भाषाओं में कौन कौन से साहित्य रचे गए हैं। तो एक तो भारत की बात हो गई, उसके बाद में क्योंकि राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड एक राजस्थान से संबंधित एग्जाम है, तो इसके अंदर जो है राजस्थान से संबंधित भी बता रखा है कि राजस्थान में कौन कौन सी भाषाएं कहाँ कहाँ बोली जाती है और उन भाषाओं में कौन कौन से साहित्य की रचना की गई है। तो पढ़ते ही चैप्टर को। भारत में भाषा और साहित्य का उन्नयन। उन्नयन का मतलब होता है कि साहित्य को रचना, तो उन भाषाओं में कौन कौन से साहित्य रचे गए वो इसमें बताया गया है। भाषा से साहित्य की रचना होती है। देखो, जब तक भाषा नहीं होगी तो साहित्य की रचना भी नहीं हो पाएगी। तो भाषा से ही क्या होती है, साहित्य की रचना होती है। साहित्य की रचना भाषा, विचार, कल्पना और भाव द्वारा होती है। जब भी हम कोई साहित्य लिखते हैं, ठीक है, तो उसके लिए हमें भाषा चाहिए और हमारे कुछ विचार होने चाहिए। मान लो कोई भी आप मन छोटी सी कहानी भी लिख रहे होते हो तो उसके लिए आपके पास भाषा होनी चाहिए कि आप कौन सी भाषा में वो कहानी लिखना चाहते हो और वो भाषा आपको आनी चाहिए। साथ में आपके दिमाग में विचार भी आने चाहिए उस कहानी को लिखने के लिए, कुछ कल्पनाएं आप सोचो, ठीक है, और आपके मन में कोई भाव आने चाहिए। तो इस तरह से आप एक छोटी सी कहानी की रचना कर सकते हो। इसी प्रकार अगर हमें कोई साहित्य लिखना है, कोई भी साहित्य की रचना की जाती है तो उसमें भाषा, विचार, कल्पना और भाव द्वारा होती है। साहित्य सदैव समय के साथ साथ परिवर्तित होता है। देखो, साहित्य भी क्या होता है, समय के साथ साथ परिवर्तित होता परिवर्तित होता है। कैसे? मानो जो आज जो साहित्य लिखे जा रहे हैं वो आधुनिक वर्तमान में जैसे लोगों का रहन सहन है, जैसा उनका पहनावा है, जैसे उनकी संस्कृति है, उसके हिसाब से आज का साहित्य लिखा जाएगा। और जो पुराने ज़माने का साहित्य है, जब जो कोई मध्यकाल में लिखा गया साहित्य, तो उस समय भक्ति आंदोलन का प्रादुर्भाव था, भक्ति आंदोलन चारों तरफ था, उस समय के साहित्यों में भक्ति आंदोलन के बारे में ज़्यादा जानकारी मिलेगी, ठीक है। वैदिक काल में जो साहित्य लिखे गए तो उस समय वैदिक काल के बारे में जो वहाँ उस समय जो संस्कृति थी, जो सभ्यता थी, है ना, जो लोगों की सोच थी, वही उस विचार के अंतर्गत आया, है ना, वही उनकी कल्पनाओं में आया और वो उसी के आधार पर उन्होंने साहित्य रचे। और इसके अलावा जो राजा महाराजा हुए हैं उनकी जो वंशावली लिखी गई, ठीक है, उनकी वीर गाथाओं पर, उनकी वीरता के ऊपर भी कोई साहित्य लिखे गए। कुछ राजाएं भी राजा भी ऐसे हुए जो खुद एक कवि थे, तो उन्होंने भी अपने जीवन गाथा उन्होंने भी लिखी। तो इस तरह से साहित्य के अंदर क्या होता है, उस समय की स्थिति, उस समय की सभ्यता के बारे में जानकारी उन साहित्य से हमें मिलती है। तो साहित्य हमेशा एक जैसा नहीं रहता, समय के अनुसार साहित्य के लेखन में परिवर्तन होता रहता है।
भाषा एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा हम अपने विचारों को प्रकट करते हैं, जबकि साहित्य एक ऐसा दर्पण है जिसमें मानव की भावना, विचार एवं दर्शन प्रतिबिंबित होते हैं। देखो, भाषा से तो हम अपने विचार बताएँगे, लेकिन साहित्य में क्या होता है जिसमें विचार, भाषा तो आती है, साथ में उसकी, उस व्यक्ति की जो भी उस समय की मानव की भावना क्या रही है, उनके क्या विचार थे, उनके क्या दर्शन थे, यानी सोचने समझने का तरीका क्या था, दर्शन यानी किस धर्म को मानते थे, क्या सोचते थे वो वो सारे उस साहित्य से हमें पता चलता है। किसी भी संस्कृति की समृद्धि जानने के लिए उसकी भाषा और साहित्य को समझना आवश्यक हो हो जाता है। भाषा को लिखित रूप में व्यक्त करने के लिए लिपि की सहायता लेनी पड़ती है। देखो, भाषा जो हमें, हम जो भाषा बोलते हैं उसको लिखित रूप में व्यक्त करने के लिए क्या चाहिए? लिपि। अब देखो, आप ये जो पढ़ रहे हो वो लिपि के अंदर ही तो है, ठीक है। हम जो बोलते हैं है ना, और उसको जब लिख देते हैं तो लिखित रूप क्या हो जाता है, उसका लिपि में आता आता है। तो लिपि की आवश्यकता होती है, सहायता लेनी पड़ती है। मनुष्य ने जब से लिपि का आविष्कार किया है तब से संस्कृति, जीवन शैली, समाज तथा तत्कालीन सामाजिक राज व्यवस्था की विशेषताएं प्रतिबिंबित होने लगी है। देखो, मनुष्य ने जब भी जब लिपि का आविष्कार हुआ, यानी लिखित रूप में लिखना सीखा, है ना, लिपि का आविष्कार हुआ, तभी उन्होंने क्या किया, संस्कृति, जीवन शैली, समाज और जो भी तत्कालीन सामाजिक व्यवस्था थी उसको उन्होंने लिखित रूप में उन्होंने लिखना शुरू कर दिया। हम इस अध्याय में विभिन्न भारतीय भाषाओं और उनके साहित्य के बारे में अध्ययन करेंगे। तो इस अध्याय को पढ़ने का, इस पाठ को पढ़ने के बाद आप क्या सीखोगे कि भारत में समृद्ध साहित्यिक विरासत का परीक्षण कर सकेंगे कि भारत तो एक ऐसा देश है जहाँ पर बहुत समृद्ध यानी बहुत विस्तृत साहित्यिक विरासत रही है। भारतीय भाषाओं के विकास का क्रमबद्ध तरीके से अध्ययन कर सकेंगे कि भारत में पहले कौन सी भाषा आई, उसके बाद में किस भाषा का विकास हुआ, फिर उसके बाद कौन सी भाषा का विकास हुआ है। भारत में भाषा और साहित्य की विविधता से परिचित हो सकेंगे। भारत की विभिन्न भाषाओं तथा साहित्य को सूचीबद्ध कर सकेंगे। भारतीय भाषाओं और उसके साहित्य में मूल रूप से निहित एकता और अंदरूनी विविधता के उदाहरण दे सकेंगे। विश्व साहित्य में भारत के योगदान का जान सकेंगे कि विश्व के साहित्य में भारत का क्या योगदान है, उसके बारे में हम जान सकेंगे। अब इसका पहला पॉइंट है भारतीय भाषा और संस्कृत। संस्कृत भारत की प्राचीनतम शास्त्रीय भाषा है। तो देखो, संस्कृत क्या है, हमारे भारत की प्राचीनतम शास्त्रीय भाषा है। संस्कृत को सभी भाषाओं की जननी माना गया है, यानी कि आज जो है हम संस्कृत को क्या मानते हैं, सभी भाषाओं की जननी माना जाता है, क्योंकि संस्कृत से ही सारी भाषाएं निकली है। यह भाषा देश की एकता का दृढ़ सूत्र है। वेद, उपनिषद, पुराण एवं धर्म सूत्र संस्कृत में रचे गए। जो भी हमारे वेद है, हमारे उपनिषद है, पुराण है, जो भी हमारे धार्मिक ग्रंथ हुए हैं जो पहले है ना वैदिक काल में, वो सारे के सारे किस भाषा में रचे गए, संस्कृत में। संस्कृत का साहित्य विशाल है, जिसका आरंभ प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद से माना जाता है। तो इसका आरंभ कब से माना जाता है कि प्राचीन ग्रंथ जो हमारा कौन सा ऋग्वेद है, जो हमने पिछले पाठ में पढ़ा है, तो ऋग्वेद से माना जाता है। पाणिनि पाणिनि ने व्याकरण ग्रंथ, तो पाणिनि ने व्याकरण व्याकरण ग्रंथ अष्टाध्यायी में संस्कृत तथा उसके शब्द निर्माण का विश्लेषण किया है। तो प्राणी, पाणिनि ने क्या लिखा? अष्टाध्यायी। तो पाणिनि का एक ग्रंथ है अष्टाध्यायी, ठीक है। तो ये भी संस्कृत में लिखा गया है और साथ में उन्होंने संस्कृत के ग्रामर के बारे में, उसके शब्द निर्माण के बारे में भी वहाँ पर उस ग्रंथ में विश्लेषण किया है, यानी कि उसमें बताया है। बौद्ध मत के संस्कृत ग्रंथों में हीनयान शाखा का महावस्तु और महायान शाखा का ललित विस्तार ग्रंथ पवित्र पठन सामग्री है। देखो, अब बौद्ध मत के संस्कृत यानी बौद्ध धर्म के अंदर भी कुछ संस्कृत ग्रंथ लिखे गए जिसके अंदर हीनयान शाखा का महावस्तु और महायान शाखा का ललित विस्तारक ग्रंथ है। ये एक पवित्र पठन सामग्री माना जाता है किसमें? बौद्ध धर्म के अंतर्गत। कल्हण के राजतरंगिणी कश्मीर के इतिहास का विस्तृत वर्णन देती है, विवरण देती है। देखो, कल्हण कल्हण क्या लिखा? राजतरंगिणी। ये कल्हण एक कवि हुए हैं जिन्होंने राजतरंगिणी नामक एक ग्रंथ लिखा जो कि कश्मीर का इतिहास बताता है और ये भी संस्कृत में लिखा हुआ है। संस्कृत एकमात्र ऐसी भाषा है जो क्षेत्र और सीमा की बाधाओं को लांघ जाती है। उत्तर से दक्षिण एवं पूर्व से पश्चिम तक संपूर्ण भारत में इस भाषा का विस्तार रहा है, यानी पूरे भारत में उस समय संस्कृत भाषा, प्राचीन काल में संस्कृत भाषा ही बोली जाती थी। अब है वेद। वेद भारत के प्राचीनतम धर्म ग्रंथ हैं। वेद संस्कृत में रचे गए जिन्हें अपौरुषेय माना जाता है। अपौरुषेय यानी कि यह किसी पुरुष द्वारा नहीं रचे गए। अपौरुष का मतलब वेद जो है वो किसी पुरुष द्वारा नहीं रचे गए, वो ऐसे व्यक्ति द्वारा रचे गए जो ना ही तो पुरुष था और ना ही ऋषि मतलब देवता थे, यानी एक महान ऋषि द्वारा ये रचा गया है। वेद का शाब्दिक अर्थ होता है ज्ञान। हिंदू संस्कृत में वेदों को शाश्वत और ईश्वर प्रदत्त माना गया है। देखो, वैदिक वेद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? ज्ञान। ये आपको ध्यान रखना है कि वेद का शाब्दिक अर्थ क्या है? ज्ञान। और हिंदू संस्कृति में वेदों को क्या माना गया? शाश्वत, ये है, ये हमेशा रहेंगे और ईश्वर प्रदत्त यानी ईश्वर द्वारा रचित माना गया है। वेद चार है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद तथा अथर्ववेद। प्रत्येक वेद के अपने ब्राह्मण, अरण्यक तथा उपनिषद ग्रंथ हैं। पहला है ऋग्वेद। अब चारों वेदों के बारे में हम जानेंगे विस्तार से। ऋग्वेद, ऋग्वेद प्राचीनतम वेद है, तो सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद। यानी सबसे प्रथम जिस वेद की रचना की गई है वो भी ऋग्वेद ही, ऋग्वेद ही है। तो ऋग्वेद प्राचीनतम वेद है। इसमें दस मंडल और एक हजार अट्ठाईस सूक्त है। प्रत्येक सूक्त में अनेक मंत्र हैं। अधिकांश रचना और ऋचाओं में विश्व की समृद्धि के लिए ईश्वर से प्रार्थना की गई। ये जो भी ऋचाएं रची गई है यहाँ पर, जो भी अध्ययन अध्याय मतलब जो भी पाठ इसके अंदर दे रखे हैं, उनमें सब में ही विश्व की समृद्धि के बारे में ईश्वर से प्रार्थना की गई है। सूक्त यानी सूत्र लिखे गए हैं यहाँ पर, ठीक है। ऋग्वेद में के सूक्त जीवन मूल्यों के विषय में बताते हैं। तो ये जो भी सूक्त लिखे गए हैं वो क्या बताते हैं? जीवन के मूल्य के बारे में बताते हैं। अगला यजुर्वेद।
यजुर्वेद का अर्थ है यज्ञ। यजुर्वेद में यज्ञों के नियमों और विधि विधानों का संकलन मिलता है। तो यजुर्वेद में क्या मिलता है? हमें यज्ञों के नियमों और विधि विधान के बारे में जानकारी मिलती है। ये गद्य एवं पद्य दोनों में रचा गया है। इस वेद को दो भाग है। इस वेद के कितने भाग है? दो। किसके? यजुर्वेद के। पहला है कृष्ण यजुर्वेद, दूसरा है शुक्ल यजुर्वेद। यजुर्वेद उस समय की सामाजिक तथा धार्मिक स्थिति को दर्शाता है। देखो, यजुर्वेद क्या बताता है? उस समय की सामाजिक और धार्मिक स्थिति कैसी थी, क्योंकि उस समय उसमें यज्ञों के बारे में उनके नियम है, विधि विधान है, उसका संकलन किया गया है। और उस समय प्राचीन काल के अंदर यज्ञ वगैरह किए जाते थे। और पूछा जाए यज्ञ यजुर्वेद कितने प्रकार के हैं, तो यजुर्वेद दो प्रकार के, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। अगला है सामवेद। साम का शाब्दिक अर्थ गान या गीत है। तो साम का मतलब क्या होता है? गीत गाना, है ना, ठीक है। सामवेद में यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह है। यानी जब भी यज्ञ किया जाता था उस समय, तो उस समय जो भी मंत्र गाए जाते थे, जो भी गीत गाए जाते थे, उसका संकलन सामवेद में मिलता है। यह ग्रंथ भारतीय संगीत के विकास का सूत्र मूल है। तो भारत में जो भी संगीत का विकास हुआ उसका मूल किसे माना जाता है? उसका मूल जो है, मूल ग्रंथ सामवेद को माना जाता है। अथर्ववेद, अगला है अथर्ववेद। अथर्व को ब्रह्मवेद के रूप में भी जाना जाता है। इसमें रोगों का उपचार का उल्लेख मिलता है। तो अथर्ववेद में क्या मिलता है? रोगों के उपचार का उल्लेख इसमें मिलता है। इसमें मानव जीवन को सुखी बनाने के अनुष्ठानों का उल्लेख मिलता है। तो मानव जीवन को किस तरह सुखी बनाया जाए उसका उल्लेख भी इसमें मिलता है। अगला है वेदांग। वेदों को समझने के लिए वेदांगों की रचना की गई। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद तथा ज्योतिष ये छह वेदांग है। अगला है ब्राह्मण। वैदिक मंत्रों की व्याख्या करने वाले ग्रंथों को ब्राह्मण ग्रंथ कहा जाता है। जो भी वैदिक मंत्र लिखे गए उसको व्याख्या यानी उसको विस्तार से जो समझाने वाले ग्रंथ है उसको क्या कहा जाता है? ब्राह्मण ग्रंथ ग्रंथ कहा जाता है। इसमें वैदिक विधियों का की व्याख्या, इसमें वैदिक विधियों की व्याख्या, निर्देशन तथा यज्ञ विधान का उल्लेख किया गया है। देखो, इसमें जो भी वैदिक विधियां है उसकी व्याख्या, निर्देशन तथा यज्ञ विधान का उल्लेख है। अगला है अरण्यक। अरण्यकों में आत्मा, जन्म, मृत्यु और मृत्यु उपरांत जीवन का उल्लेख मिलता है। तो अरण्यक में क्या मिलता है कि आत्मा है, जन्म, मृत्यु है और मृत्यु उपरांत जीवन का उल्लेख इसमें मिलता है। इसकी रचना, इनकी रचना अरण्य अर्थात वन में किए जाने के कारण इन्हें अरण्य कहा गया है। तो इनकी रचना कहाँ की गई है? वन में की गई है, अर्थात ये जंगल में रचे गए, इसलिए इनको क्या कहा गया है? अरण्य कहा गया है। और इसमें जन्म आत्मा है, जन्म, मृत्यु और मृत्यु के उपरांत किस तरह का जीवन होता है उसके बारे में इसमें बताया गया है। अब इससे संबंधित कुछ प्रश्न यहाँ पर दे रखे हैं, जो अभी अपने अब तक जो हमने पढ़ा उससे संबंधित प्रश्न यहाँ पर बताए गए हैं। तो पहला प्रश्न है, भारत की सबसे प्राचीन भाषा का नाम लिखिए। तो हमने पढ़ा था कि भारत की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? भारत की सबसे प्राचीन भाषा संस्कृत है। अगला दूसरा प्रश्न है, वेद का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो वेद का शाब्दिक अर्थ होता है ज्ञान। यजुर्वेद के दो भाग का नाम बताइए। तो हमने पढ़ा था अभी यजुर्वेद के दो भाग है, कृष्ण यजुर्वेद और श्याम और श्वेत शुक्ल यजुर्वेद, यानी कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। चौथा है वेदांग। वेदांग कितने हैं? तो वेदांग कितने हैं? छह है। अगला है उपनिषद। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के निकट बैठना। क्या मतलब निकलता है उपनिषद का? कि गुरु के समीप पे बैठना। तो गुरु के समीप बैठ के जो भी ज्ञान ग्रहण किया जाता था, ठीक है, उस समय, तो वो भी उपनिषदों में लिखा गया है। तो उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के निकट बैठना। स्पष्ट है कि ज्ञान प्राप्त करने के लिए शिष्यों के समूह गुरु के समीप बैठते थे। तो गुरु ज्ञान प्राप्त करने के लिए शिष्यों को कहाँ बैठना पड़ता था? गुरु के समीप। प्रमुख उपनिषद है ईश, केन, कंठ, प्रश्न, मुंडक, ऐतरेय, छंदोग्य, बृहदारण्यक आदि है। उपनिषद हमारी सांस्कृतिक विरासत का महत्वपूर्ण अंग है। सूत्र ग्रंथ वैदिक यज्ञ की व्यवस्था तथा गृहस्थ आश्रम के लिए उपयोगी विधान सूत्रों में वर्णित है। ये तीन प्रकार के हैं, श्रौत सूत्र, गृह सूत्र और धर्म सूत्र। देखो ये सारे के सारे किसमें रचे गए हैं? ये सारे जो भी वैदिक ग्रंथ है, है ना, वो सारे के सारे संस्कृत में रचे गए थे। उपनिषद भी संस्कृत में रचा गया है और साथ में सूत्र ग्रंथ भी संस्कृत में रचे गए हैं। श्रौत सूत्र में यज्ञ संबंधी नियम दिए गए। तो जो भी श्रौत सूत्र लिखे गए हैं, जैसे कि ये सूत्र ग्रंथ कितने थे, ये वैदिक यज्ञ की व्यवस्था तथा गृहस्थाश्रम के लिए उपयोगी विधान सूत्रों में वर्णित है। देखो इसमें क्या बताया गया है कि वैदिक यज्ञ की व्यवस्था, कि जो भी वैदिक यज्ञ किए जाते थे उस समय उसकी व्यवस्था किस तरह से की जानी चाहिए। और गृहस्थाश्रम यानी कि देखो हमने चार आश्रम पढ़े थे पिछले पाठ में कि चार आश्रम मनुष्य के जीवन को चार आश्रम में बांटा गया था वैदिक काल में। पहला कौन सा था? पहला था ब्रह्मचर्य आश्रम, दूसरा था गृहस्थाश्रम, तीसरा था वनप्रस्थ आश्रम, चौथा था संन्यास आश्रम। माना जाए तो व्यक्ति के जीवन को सौ वर्षों में बांटा गया है कि व्यक्ति का जीवन काल सौ वर्ष का होता है। सौ वर्ष के अंदर वो जो जन्म लेने के बाद में पाँच छः वर्ष का हो जाता है तो उससे लेकर पच्चीस वर्ष तक वो विद्या अध्ययन करेगा, ब्रह्मचर्य जीवन व्यतीत करेगा, गुरु के पास रहेगा और शिक्षा ग्रहण करेगा। उसके बाद में पच्चीस वर्ष के बाद में जब वो पूरी पूर्ण शिक्षा ग्रहण कर लेता है, है ना, सारी विद्याओं से निपुण हो जाता है, उसके बाद में वो अपने गृहस्थ में प्रवेश करता है, उसकी शादी होती है, संतान उत्पन्न करता है, अपनी गृहस्थी का निर्माण करता है और अपनी जिम्मेदारियों को निभाता है। तो ये हो गया गृहस्थ आश्रम। गृहस्थ आश्रम के बाद में वो होता है वनप्रस्थ आश्रम। इन पचास वर्ष का जब व्यक्ति हो जाता है, वो अपनी सारी जिम्मेदारी को निभा लेता है, बच्चों की शादी वगैरह कर देता है ना, अपनी पूरी गृहस्थी को अच्छे से निर्वाह कर लेता है, उसके बाद वो वनप्रस्थ आश्रम ग्रहण करता है। यानी कि जो भी उसने गृहस्थी में जो भी उसने अनुभव अनुभव प्राप्त किया, जो भी उसने शिक्षा प्राप्त की, जिस तरह से उसने गृहस्थी को अच्छे से चलाया, उसको एक वन में रहता है, वन में रह के लोगों को शिक्षा कर देता है, उनको गृहस्थी को अच्छे से चलाने के उनको नियम बताता है, उनको जागरूक करता है, है ना, और भगवान की भक्ति में लगता है। फिर है संन्यास आश्रम। जब वो पिचहत्तर वर्ष की आयु का हो जाता है तो वो संन्यास ग्रहण कर लेता है, वो मोह माया से बिल्कुल दूर चला जाता है और वो सिर्फ भगवान की भक्ति में लग जाता है। तो इस तरह से हिंदू धर्म के अंदर जो व्यक्ति के जीवन काल को वैदिक काल में चार आश्रम में बांटा गया था।
ठीक है, तो अब बीच का जो दूसरा नंबर का जो गृहस्थ आश्रम आता है, तो गृहस्थ आश्रम को किस तरह से निभाया जाता है, किस तरह से चलाया जाता है, वो सारे जो सूत्र है, विधान है, वो सारे सूत्र ग्रंथ में लिखे हुए हैं। तो सूत्र ग्रंथ को तीन भागों में बांटा गया है, श्रौत सूत्र, गृहस्थ सूत्र और धर्म सूत्र। तो श्रोत श्रोत सूत्र में यज्ञ संबंधी नियम दिए गए हैं। गृह सूत्र में गृहस्थाश्रम से संबंधित धार्मिक अनुष्ठानों एवं कर्तव्यों का वर्णन मिलता है। धर्म सूत्र में धार्मिक एवं सामाजिक कर्तव्यों का उल्लेख है। अगला स्मृति ग्रंथ यानी धर्म शास्त्र। धर्म सूत्रों में स्मृति ग्रंथों का विकास हुआ है। इन्हें धर्मशास्त्र भी कहा जाता है। ये प्राचीन भारतीय सभ्यता पर प्रकाश डालते हैं। इनमें मनुस्मृति, याग याज्ञवल्क्य स्मृति, नारद स्मृति आदि प्रमुख है। तो ये सभी क्या हो गए, धर्मशास्त्र है। अगला है रामायण तथा महाभारत। तो रामायण और महाभारत भी जो है संस्कृत में रची गई और उस समय जो है प्राचीन ग्रंथों में ये बड़ी ही प्रसिद्ध महाकाव्यों के अंतर्गत आते हैं। रामायण एवं महाभारत हमारे दो प्रसिद्ध महाकाव्य हैं। महाकाव्य यानी महान काव्य है, यानी कि संपूर्ण काव्य उसके अंदर पूरी जीवन काल, पूरी घटनाएँ उस रामायण हम पढ़ते हैं तो रामायण में क्या होता है, पूरे राम के जीवन की पूरी घटना जन्म से लेकर उसकी है ना, उनकी जो जो भी उन्होंने लास्ट में अंतिम समय हुआ वो पूरी घटना उसके अंदर वर्णित है, पूरा काव्य उसमें लिखा गया है, पूरी उस समय की संस्कृति क्या थी, सभ्यता कैसी थी, कौन कौन से उन्होंने युद्ध लड़े, सारी घटनाक्रम उसके अंतर्गत आ गई, तो वो एक महाकाव्य के अंतर्गत आ जाता है। तो रामायण महाभारत हमारे दो प्रसिद्ध महाकाव्य हैं। लौकिक साहित्य के अंतर्गत सर्वप्रथम उल्लेख महर्षि वाल्मीकि कृत रामायण का किया जाता है। लौकिक साहित्य यानी कि राम राम ने जो है मनुष्य का अवतार लिया है ना, एक मनुष्य के अवतार के रूप में थे तो वो लोक के अंदर प्रसिद्ध थे, तो एक लौकिक साहित्य के अंतर्गत ये काव्य आता है, ये ये महाकाव्य आता है कि लौकिक साहित्य के अंतर्गत। तो लौकिक साहित्य के अंतर्गत जो है महर्षि वाल्मीकि, तो रामायण की रचना किसने की, महर्षि वाल्मीकि ने की। रामायण को आदि काव्य तथा वाल्मीकि को आदि कवि माना जाता है। आदि काव्य यानी शुरुआती महाकाव्य, जो शुरुआत में महाकाव्य जो लिखा गया और रामायण लिखा गया, और उस और वाल्मीकि को आदि कवि यानी शुरुआती कवि जो है वाल्मीकि को माना जाता है। रामायण एक आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत करता है। रामायण क्या बताता है, आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत करता है। इसमें जिन आदर्शों की प्रतिष्ठा की गई है वे मानव के लिए अनुकरणीय है। तो रामायण के अंदर जो भी अच्छा आदर्श बताया गया है, एक अनुशासन बताया गया है, एक जीवन को जीने के लिए, एक समाज को चलाने के लिए एक आदर्श स्थिति बताई गई है, वो मानव के लिए क्या है, अनुकरणीय। अनुकरणीय यानी मानव को उसको अपनाना चाहिए। महाभारत दूसरा महाकाव्य है जिसकी रचना महर्षि वेद व्यास ने की थी। अब देखो आपको ध्यान रखना है कि रामायण की रचना किसने की, महर्षि वाल्मीकि ने की, ठीक है। महर्षि का मतलब होता है महान ऋषि, ठीक है। और महाभारत की रचना किसने की, ये की वेद व्यास ने। यह मूलतः संस्कृत में है। प्रारंभ में इसे जय कहा जाता था, आगे चलकर इसे भारत के नाम से प्रसिद्ध मिली, प्रसिद्धि मिली।
देखो, पहले से क्या कहा जाता था? जय, और बाद में इसको भारत के नाम से प्रसिद्धि मिली। इसका अंतिम संकलन जो है दस एक लाख श्लोकों का है। इसका अंतिम संकलन कितनों का है? दस, एक लाख, सॉरी, एक लाख श्लोकों का है, जिसे महाभारत कहा गया। महाभारत मूल रूप से कौरव पांडवों के बीच संघर्ष की कथा है। तो महाभारत में क्या है, मूल रूप से क्या है, ये कौरव और पांडवों के बीच जो संघर्ष हुआ उसकी कथा है, लेकिन इसमें जीवन के सभी पहलुओं को छुआ गया। तो जीवन के जितने भी पहलू है, जीवन से संबंधित जो भी जो घटनाएं उसमें हुई है, है ना, वो सारी इसके अंदर बताया गया है। भगवत गीता महाभारत का ही एक भाग है, जिसमें कृष्ण ने अर्जुन को एक योद्धा और राजा के कर्तव्यों का मान, मान करवाया, भान करवाया, ठीक है। तो अब देखो गीता क्या है, भगवत गीता जो है महाभारत का ही एक छोटा सा भाग है, ठीक है, जिसमें श्री कृष्ण और अर्जुन के संवाद हैं। श्री कृष्ण अर्जुन का संवाद यानी श्री कृष्ण ने अर्जुन को, जब वो युद्ध हुआ था महाभारत का कौरव पांडवों के बीच में, जब दो फैमिलियों के बीच में एक महान युद्ध हुआ, उस समय अर्जुन को ये लगा कि ये तो सारे मेरे रिश्तेदार हैं, तो मैं इनको, है ना, कैसे इनकी हत्या कर सकता हूँ या कैसे इनसे युद्ध कर सकता हूँ, क्योंकि सामने मेरे चाचा खड़े हुए हैं, मेरे ताऊ खड़े हुए हैं जो भीष्म पितामह हैं, ठीक है, है ना, ये सारे के सारे, और मेरे भाई तो है, कौरव भी क्या मेरे भाई है, युद्ध होगा तो इनका भी लहू बहेगा, ठीक है। तो इस समय वो अपने कर्तव्य विमूढ़ हो गए, यानी कर्तव्यों को पालन नहीं कर पा रहा था, क्योंकि उनके हाथ बंधे हुए थे अर्जुन के, किस वजह से, क्योंकि वो सामने उसके रिश्तेदार ही खड़े थे, ठीक है। तो ऐसे समय में श्री कृष्ण ने जो है, जो एक तरह से गीता का सार बताया, यानी गीता बता, गीता उनको सुनाई कि उसके अंतर्गत एक राजा और एक योद्धा का क्या कर्तव्य होता है, वो श्री कृष्ण ने अर्जुन को समझाया, तभी जाके अर्जुन युद्ध करने के लिए तैयार हुआ। तो ये अर्जुन और कृष्ण के संवाद के रूप में ही पूरी गीता लिखी हुई है, है ना। तो इसमें ही क्रम को श्रेष्ठ बताया गया है। तो इसमें कृष्ण और जो अर्जुन है, अर्जुन को श्री कृष्ण जो है योद्धा और राजा के कर्तव्यों को समझा रहे हैं। अगला प्रश्न है, देखो अब जो हमने पढ़ा उससे संबंधित प्रश्न है कि किन्हीं दो उपनिषदों के नाम बताइए। तो हमने पढ़ा था, हमने कुछ इस उपनिषदों के नाम पढ़े, उसमें दो का हम बता सकते हैं, जैसे कि ईस है, केन है, ठीक है। प्रश्न संख्या दो है, रामायण के रचयिता कौन है? तो हमने पढ़ा रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि है। तीसरा है, महाभारत की रचना किसने की? तो महाभारत की रचना महर्षि वेदव्यास ने की। अगला है पुराण। महाकाव्य के पश्चात पुराणों का महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। देखो महाकाव्य के पश्चात पुराणों को क्या माना जाता है? महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। तो महाकाव्य कौन से हुए? रामायण और महाभारत। उसके बाद पुराणों को महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। पुराणों की संख्या अठारह है। कुछ प्रसिद्ध पुराणों के नाम ब्रह्म है, भागवत है, पद्म है, विष्णु है, जैसे विष्णु पुराण है, वायु पुराण है, अग्नि अग्नि पुराण है, मत्स्य पुराण, गरुड़ पुराण, शिव पुराण आदि है। पुराण नीति कथाओं के माध्यम से धार्मिक और आध्यात्मिक संदेश देते हैं। नीति तो पुराण क्या कहते हैं? नीति कथाओं। नीति कथाएं मतलब होती है नैतिक कथाएं, यानी कि शिक्षा देने वाली कथाएं होती है, अनुशासन में रहने वाली, अच्छी शिक्षा देने वाली कथाएं, वो नीति कथाएं कहलाती हैं। तो इसके माध्यम से धार्मिक और आध्यात्मिक संदेश देते हैं कि हमें किस तरह धर्म पर चलना है, हमें किस तरह से आध्यात्मिक जीवन जीना है, ये सारे उस कथाओं में बताया गया है। अगला है बौद्ध एवं जैन साहित्य। बौद्ध एवं जैन साहित्य के अंदर बताया गया है कि बौद्ध का पाली भाषा में रचित, देखो बौद्ध जैन साहित्य में क्या है कि बौद्ध का, बौद्धों का, बौद्धों का पाली भाषा में रचित त्रिपिटक अथवा तीन टोकरियां, विनय पिटक, सूत पिटक, अभिधम्म पिटक तो विनय पिटक हो गया, सूत पिटक हो गया और अधि अधिधम पिटम, ये पिटक है ना, अधिधम पिटक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। तो बौद्ध जो है वो किस भाषा, बौद्धों का कौन सी भाषा में रचित ग्रंथ है? पाली भाषा में, ठीक है। और इसको क्या कहा जाता है? त्रिपिटक कहा जाता है। और त्रिपिटक में क्या अर्थ है? त्रिपिटक मतलब तीन टोकरियां। और इसमें कौन कौन से ग्रंथ शामिल है? विनय पिटक, सूत पिटक, अभिधम्म पिटक। विनय पिटक में दैनिक जीवन से संबंधित व्यवहारों, सूत पिटक में बौद्ध धर्म से सिद्धांतों, उपदेशों एवं अभिधम्म पिटक में दार्शनिक सिद्धांतों का संग्रह मिलता है। तो देखो अगर पूछा जाए विनय पिटक में क्या है, तो बौद्ध धर्म के जो दैनिक जीवन से संबंधित व्यवहारों, नियमों को बताया गया है, ठीक है। सूत पिटक में बौद्ध धर्म के सिद्धांत बताए गए हैं और अभिधम्म पिटक में क्या बताया गया है कि दार्शनिक सिद्धांत का संग्रह इसमें मिलता है। सामान्य उपदेशात्मक साहित्य में सर्वोत्तम बौद्ध साहित्य जातक कथाएं हैं। देखो सामान्यतः उपदेशात्मक साहित्य में क्या बौद्ध सर्वोत्तम बौद्ध साहित्य जातक कथा है। जातक कथाओं में क्या लिखा गया है कि जो महात्मा बुद्ध है उससे संबंधित जीवन की उनकी कथाएं हैं वो जातक कथाएं कहलाती हैं। जातक कथाओं में भगवान बुद्ध के पूर्व जन्म की घटनाओं का विवरण है। तो भगवान बुद्ध के जो जीवन की जो पूर्ण पूर्व जन्म की घटनाएं हैं वो इसमें जातक कथाओं के अंतर्गत आती है, उनका विवरण इसमें है। अगला है जैन ग्रंथ। जैन ग्रंथ प्राकृत भाषा में लिखा गया है। तो देखो बौद्ध ग्रंथ तो, बौद्ध ग्रंथ तो किसमें लिखा गया है? पाली भाषा में। और जैन ग्रंथ किसमें लिखा गया है? प्राकृत भाषा में। ये आपको ध्यान रखना है। जैन साहित्य को आगमन कहा जाता है। इसके अंतर्गत अंग, उपांग, प्रकीर्ण, छेद सूत्र, मूल सूत्र, अनुयोग सूत्र एवं नंदी सूत्र की गणना की जाती है। महत्वपूर्ण जैन विद्वान हरिभद्र सूरी एवं हेमचंद्र सूरी है। तो देखो महत्वपूर्ण जैन विद्वानों के आपको नाम याद रखना है, कौन कौन से? हरिभद्र सूरी एवं हेमचंद्र सूरी। अगला संस्कृत भाषा के अन्य ग्रंथ। तो संस्कृत भाषा में भी कई ग्रंथ लिखे गए हैं। कौटिल्य द्वारा रचित अर्थशास्त्र मौर्य काल का महत्वपूर्ण ग्रंथ है। तो कौटिल्य ने कौन सा ग्रंथ रचा, रचा था? अर्थशास्त्र की रचना की थी, जो मौर्य काल का, का महत्वपूर्ण ग्रंथ है। अब देखो ये अर्थशास्त्र का जो ग्रंथ है जो कौटिल्य ने रचा, इसका नाम अर्थशास्त्र है। ये मौर्य का मौर्य काल जो है, जो चंद्रगुप्त मौर्य है, अशोक है, है ना, बिंदुसार है, उस समय का जो ग्रंथ लिखा गया जो किसने लिखा? कौटिल्य। कौटिल्य ने ये ग्रंथ लिखा, इसका नाम अर्थशास्त्र है। अब इसमें ये नहीं है कोई अर्थ संबंधी बात, इसमें उसकी राजनीतिक व्यवस्था के बारे में लिखा गया है कि मौर्य काल में किस तरह की किस तरह की राजनीतिक व्यवस्था थी। ये ग्रंथ उस समय के समाज की राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक स्थिति को प्रदर्शित करता है। भाशूद्रक, कालिदास और बाण भट्ट की रचनाएं गुप्त और हर्षकालीन भारत के सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन की झलक देती है। गुप्त काल में पाणिनि और पतंजलि के संस्कृत व्याकरण पर आधारित व्याकरण ग्रंथों का प्रणयन हुआ है। तो गुप्त काल में पाणिनि ने और पतंजलि ने संस्कृत के व्याकरण पर आधारित व्याकरण ग्रंथों की रचना की। जैसे पाणिनि का अष्टाध्यायी था और पतंजलि का महाभाष्य है। गुप्त काल के प्रसिद्ध संस्कृत लेखक है, उनकी रचनाएं इस प्रकार है। तो गुप्त काल में संस्कृत लेखक कौन कौन से है, उनकी रचना कौन कौन सी है? देखो पहला है कालिदास। कालिदास ने मेघदूत, ऋतुसंहार, कुमार संभव एवं रघुवंश महाकाव्य तथा अभिज्ञान शकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम, मालविका अग्निमित्रम नाटक इन्होंने लिखे।
विशाखादत्त, तो ये सारे संस्कृत में है। विशाखादत्त का मुद्रा राक्षस, देवी चंद्रगुप्त नाटक और शूद्रक का मच मचकटितम नाटक आदि है। तो ये देखो, ये सारे के सारे नाटक जो है ना, जिस भी लेखक ने, कवि ने लिखे हैं, जिन भी लेखक ने लिखे वो सारे संस्कृत में लिखे गए। तो कालिदास के सारे जो रचनाएं हैं वो सारी संस्कृत में हैं। विशाखापट्टनम का, विशाखदत्त का मुद्रा राक्षस है, देवी चंद्रगुप्त है, ये भी संस्कृत में है। शूद्रक का मचकटिकम है, ये भी संस्कृत में है। कुषाण राजाओं ने संस्कृत के विद्वानों को संरक्षण दिया। जो भी कुषाण राजा थे, कुषाण वंश के जो राजा हुए, उन्होंने संस्कृत के जितने भी विद्वान थे उनको संरक्षण दिया। उस समय अश्वघोष उस समय अश्वघोष ने अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र एवं सौंदर्यानंद की रचना की। तो अश्वघोष ने क्या लिखा? बुद्ध चरित्रम और सौंदर्यानंद की रचना उन्होंने की। चरक ने चिकित्सा शास्त्र तथा सुश्रुत ने चिकित्सा शल्य चिकित्सा संबंधी ग्रंथ लिखे। तो चरक ने क्या लिखा? चिकित्सा शास्त्र तथा सुश्रुत ने शल्य चिकित्सा, शल्य चिकित्सा मतलब ऑपरेशन करके जो चिकित्सा की जाती है, जिसे आज हम ऑपरेशन कहते हैं, तो उस समय भी ऑपरेशन होते थे। तो शल्य चिकित्सा संबंधी ग्रंथ किसने लिखा? सुश्रुत ने लिखा। माधव ने औषधि विज्ञान ग्रंथ की रचना की। वराहमिहिर तथा आर्यभट्ट द्वारा अंतरिक्ष विज्ञान तथा लग लग्धाचार्य द्वारा ज्योतिष पर लिखी पुस्तकें बहुत प्रसिद्ध हैं। वराहमिहिर की बृहद संहिता, आर्यभट्ट की आर्यभट्टियम तथा लग लग्धाचार्य की वेदांग ज्योतिष अतुलनीय ग्रंथ है। इसी प्रकार सोमदेव का कथा सरित सागर, तो सोमदेव ने क्या लिखा? कथा सरित सागर तथा कल्हण की राज तरंगिणी महत्वपूर्ण ग्रंथ है। जयदेव का गीत गोविंद इस काल के संस्कृत साहित्य की सर्वोत्तम रचना है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि सोमदेव ने कौन सा ग्रंथ लिखा, कल्हण ने राजतरंगिणी लिखी, जयदेव ने गीत गोविंद लिखे, ठीक है। इसके अलावा जो भी ये व्रत संहिता है, आर्यभट्ट का आर्यभट्टियम है, लाघवाचार्य के वेद वेदांग ज्योतिष है, ये तो आपको ध्यान रखना ही पड़ेगा। तो इन ग्रंथों की रचना की। अगला देखो प्रश्न जो हमने पढ़ा उससे संबंधित कि पुराणों की संख्या कितनी है, तो हमने पढ़ा पुराणों की संख्या कितनी है, अठारह है। प्रश्न संख्या दो, त्रिपिटकों के नाम लिखो। तो त्रिपिटक में आ गए विनय पिटक, सुत पिटक, अभिधम्म पिटक। जैन ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए? तो जैन ग्रंथ जो है प्राकृत भाषा में लिखे गए और बौद्ध ग्रंथ वो पाली भाषा में लिखे गए। शल्य चिकित्सा संबंधी ग्रंथ किसने लिखा? तो हमने पढ़ा शल्य चिकित्सा संबंधी ग्रंथ जो है सुश्रुत ने लिखा था। गीत गोविंद की रचना रचयिता कौन है? तो गीत गोविंद की रचना अभी हमने पढ़ा, ये देखो जयदेव था, तो गीत गोविंद की रचया रचयिता जो है ये जयदेव है। जयदेव ने गीत गोविंद की रचना की थी। अगला है तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम साहित्य। चार द्रविड़ भाषाओं, देखो द्रविड़ भाषा है जो दक्षिणी भारत की भाषा है, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम में भी साहित्य रचा गया। तमिल इन सब में प्राचीन है, इस कारण इसे लेखन कार्य कर पहले प्रारंभ हुआ। तो तमिल सबसे क्या है, सबसे प्राचीन है, इसीलिए जो भी लेखन कार्य हुआ सबसे पहले तमिल भाषा में दक्षिण भारत में हुआ और संगम साहित्य की रचना की गई। तो तमिल के अंदर कौन से साहित्य की रचना की? संगम साहित्य की रचना की गई। तेलुगु साहित्य, विजयनगर शासन को तेलुगु साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है। अब आपको ध्यान रखना है कि विजयनगर शासक को तेलुगु साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है, तो पूछा जाएगा तेलुगु साहित्य का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है विजयनगर शासन को।
बुक्का प्रथम के राजकवि नाचना सोमनाथ ने उत्तर हरिवंशम की रचना की। विजयनगर के शासक कृष्णदेवराय ने मुक्ता माल्यद की रचना की। उनके दरबारी साहित्यकार अलसनी पेडना ने मनुचरितम नामक ग्रंथ की रचना की। उन्हें आंध्र कविता का पितामह कहा जाता है। तो किसे आंध्र कविता का पितामह कहा जाता है? तो ये किसे कहा जाता है? अलसनी पेडना को। धूर्जटी ने कला हस्तीश्वर महात्म्य और कला हस्तीश्वर शतकम नामक दो ग्रंथों की रचना की। पिंगली सुरान ने राघव पंडिव्यम तथा कला पुराणोदयम रचनाएं लिखी। तेनाली रामकृष्ण ने तत्कालीन उच्च वर्ग के लोगों से संबंधित चुटकुले लिखे। रामकृष्ण पांडुरंग महात्म्य ने रचनाकार है। तो रामकृष्ण पांडुरंग महात्म्य के रचनाकार है। तो रामचंद्र रामकृष्ण ने क्या लिखा? पांडुरंग महात्म्य। रामकृष्ण ने पांडुरंग महात्म्य लिखा था। राम राजभूषण वासुचरित्रम के रचनाकार है। तो राम राजभूषण ने क्या लिखा? वासुचरित्रम लिखा। मदयगिरी मल्हणकृत राजेश्वर चरित्र एक प्रबंध रचना है। अगला है कन्नड़ साहित्य। विजयनगर के शासकों ने तेलुगु के अलावा कन्नड़ और संस्कृत के लेखकों को भी आश्रय प्रदान किया। अनेक जैन विद्वानों ने कन्नड़ साहित्य में योगदान दिया। माधव ने पंद्रहवें तीर्थक पर धर्मनाथ पुराण लिखा। तो माधव ने क्या लिखा? पंद्रहवें तीर्थक यानी जैन धर्म के जो तीर्थकर थे, ठीक है, यानी जो संत हुए थे, उनके आधार पर धर्मनाथ पुराण लिखा, धर्मनाथ पुराण लिखा। जैन विद्वान रचित सॉरी जैन विद्वान उरिच विलास ने धर्म परीक्ष ग्रंथ की रचना की। पंपा ने अपनी उत्कृष्ट कलात्मक कृतियां आदि पुराण और विक्रमार्जुन विजय दसवीं शताब्दी ईस्वी में लिखी। पंपा को कन्नड़ कवियों कविता का जनक कहा जाता है। पोन्ना ने शांति पुराण एवं सन्ना सन्ना ने आजी अजितनाथ पुराण लिखा। देखो इसमें थोड़े ग्रंथों के नाम दे रखे हैं, किस लेखक ने कौन से ग्रंथ लिखे हैं, और साथ में देखो दक्षिणी भारत में ऐसे ही नाम होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ग्रंथों के नाम भी इस तरह से आ रहे हैं। पंपा, पोना और सन्ना को रतनत्रय कहा जाता है। आपको याद रखना है कि रतनत्रय किसे कहा जाता है, तो पंपा, पोना और सन्ना को रतनत्रय कहा जाता है। ये तीनों राष्ट्रकूट राजा कृष्ण तृतीय के राज्य में रहते थे। तेरहवीं शताब्दी सदी में हरि हरि हरीश्वर ने हरिश्चंद्र काव्य व सोमनाथ चरित्र रचा तथा वधु वर्मा ने बंधु वर्मा ने हरीश हरिवंश अभ्युदयम और जीवन संबोधन की रचना की। होयसल शासकों के संरक्षण में रुद्र भट्ट ने जगन्नाथ विजय की रचना की। अनईदया की मदन विजय एक रोचक पुस्तक है। मल्लिकार्जुन की सुक्ति सुधावर्णन और कसी राजा की शब्दमणि दर्पण कन्नड़ भाषा की मानक कृतियाँ है। चौदहवीं शताब्दी, चौदहवीं और सोलहवीं शताब्दी के बीच विजयनगर राजाओं के संरक्षण में कुंवर व्यास ने भारत और नरहरि ने तारव रामायण की रचना की। अगला है मलयालम साहित्य। मलयालम साहित्य मलयालम साहित्य का उद्भव ग्यारहवीं शताब्दी में हुआ।
राम पणिक्कर और रामानुज एज हुतावन मलयालम साहित्य के जाने माने साहित्यकार है। उष्णी नीति संदेशम और कोकर संदेशम मलयालम भाषा की दो महत्वपूर्ण कृतियाँ हैं। अगला तमिल तथा संगम साहित्य। संगम साहित्य की रचना ईसा काल की आरंभिक चार शताब्दियों में हुई। तो संगम साहित्य की रचना कब हुई? जो ईसा काल की आरंभिक चार शताब्दियों में हुई। यद्यपि इसका अंतिम रूप में संकलन छह सौ ईस्वी तक रहा, छह सौ ईस्वी तक हुआ। इसके रचनाकार दक्षिणी भारत के विभिन्न भागों में मदुरै गए। मदुरै यानी आज का जो मद्रास है वहाँ पर गए। विद्वानों द्वारा साहित्यिक भाषाओं को संगम और रचित साहित्य को संगम साहित्य कहा गया। तो विद्वानों ने साहित्यिक रचना को क्या कहा? सॉरी, साहित्यिक सभाओं को उन्होंने संगम कहा और उसमें जो रचित साहित्य है उसको संगम साहित्य कहा गया। तिरुवल तिरुवल्लु तिरुवल्लुवर जैसे महान तमिल संत की कृति कुराल उल्लेखनीय है। संगम साहित्य को आठ संग्रहों में संकलित किया गया है, जिन्हें एटुतोकोई कहा जाता है। इनके दो मुख्य समूह है। संगम साहित्य के अलावा तोलकापियम व्याकरण एवं काव्य की रचना है, प्रमुख रचना है। तो संगम साहित्य के अलावा जो तोलकापियम है वो व्याकरण एवं काव्य की प्रमुख रचना है। इसके अतिरिक्त शिलापदिकारम एवं मणिक मेकलई नामक महाकाव्यों की रचना भी हुई है। छठी सदी से बारहवीं सदी ईस्वी तक नयनार और अलावारों ने भक्ति आंदोलन चलाया तथा साहित्य रचा। कम रामायण और परिया पुराण भी तमिल साहित्य के महान ग्रंथ है। अब देखो ये कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं कि आंध्र कवि, आंध्र कविता का पितामह किसे कहा जाता है। तो हमने पढ़ा था कि अलसनी पेंडना, अभी मैंने बताया था अलसनी पेंडना को आंध्र कविता का पितामह कहा जाता है। धर्म परीक्षण ग्रंथ की रचना किसने की? तो ये उरित्य विलास ने की थी। कन्नड़ साहित्य में रत्नत्रय की उपाधि किन्हें दिया गया जाता है? तो ये हमने पढ़ा था कि इसमें जो है ये है पंपा, पोन्ना और सन्ना। पंपा, पोन्ना और सन्ना, सन्ना नहीं सॉरी राना है, उसमें थोड़ा साफ नहीं दिखा तो राना, सन्ना। ये जो है कन्नड़ साहित्य में रत्नत्रय की उपाधि जो है पंपा, पोन्ना और रान्ना को दिया जाता है। प्रश्न संख्या चार है, कुला, कुराल की रचना किसने की? तो कुराल की रचना तिरुवल्लूर ने की थी। अगला है भारतीय भाषा एवं साहित्य। अब देखो भारतीय भाषा है जो साहित्य है उसके बारे में हम अगले जो है वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि वरना ये चैप्टर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और आपको भी पढ़ने में परेशानी होएगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और आपको अच्छा लगता है इसको लाइक भी कर सकते हो आप और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।